हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से साल 2024 की बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पुलिस विभाग की तरफ से आ चुकी एसआई और एएसआई यानी कि सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पदों पर नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए 900 से भी ज़्यादा पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी आने वाली 28 जनवरी 2024 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ऑनलाइन तरीके से बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के आवेदन कर पाएंगे। आपको All India लेवल की जॉब मिल रही, यानी कि आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं और मेल एंड फीमेल यानी महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के उम्मीदवार इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपकी उम्र कम से कम 18 और अधिक से अधिक 30 साल की होनी चाहिए, तो आप सभी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। आगे इस वीडियो में आपको कंप्लीट नोटिफिकेशन दिखाएंगे और आवेदन करने के प्रोसेस के बारे में भी जानकारी देंगे। अगर आप लोगों का सपना है एसआई या फिर एएसआई के पदों पर सिलेक्शन पाकर नौकरी पाने का, तो इस वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। आइए ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी को समझते हैं। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर एसआई और एएसआई की पोस्टें मिल रही हैं। सब इंस्पेक्टर और एएसआई के अंदर आपको दरोगा मिलेगा, जिसके अंदर कई सारे पोस्टें हैं, जैसे कि यहाँ पे कॉन्फिडेंटियल हो गया एक पोस्ट, एक पोस्ट हो गया क्लर्क और एक पोस्ट हो गया अकाउंट्स की। यहाँ पे आपको 921 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसियाँ मिलेंगी। बात करते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पे टेंथ ट्वेल्थ के साथ आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे कौन-कौन आवेदन करेगा, तो All India लेवल की जॉब मिलेगी। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन करेंगे और मेल एंड फीमेल यानी महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आपकी एज लिमिट है, इसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। कम से कम 21 साल आपने कंप्लीट किया हो और अधिक से अधिक 28 साल। यही एज ओबीसी के लिए 21 से 31 साल की और एससी एसटी के लिए 21 से 33 वर्ष की रखी गई है। इसके बाद टुडे टॉप जॉब लिस्ट है, यानी कि आपके अलग-अलग क्वालिफिकेशन के हिसाब से आज की नई सरकारी नौकरियों की जानकारी आप यहां से देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। सेम वही आपका जो पिछला कांस्टेबल की वैकेंसी थी 60,000 से ज़्यादा पदों पर, अगर अभी तक आप लोगों ने देखा नहीं है तो आप देख सकते हैं, सुबह मैंने वीडियो अपलोड करी है। इसके बाद यहाँ पे भी देख सकते हैं आपका एग्ज़ाम होगा। इसके बाद आपका फिजिकल के टाइम में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। यहाँ पे आपका पीएमटी और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होना है। इसके अलावा पीईटी यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, एक टेस्ट के अंदर आपकी हाइट वगैरह मेजर करी जाएंगी और एक टेस्ट के अंदर आपसे रनिंग करवाया जाएगा। इसके बाद ये कंप्लीट करने के बाद आपका मेडिकल एग्जाम होगा, उसको क्वालिफाई करके आप आसानी से जॉब को हासिल कर सकते हैं। सैलरी की बात करते हैं तो एसआई और एएसआई के लिए 9,300 से 34,800 का वेतन सैलरी रखा गया है। अप्लीकेशन फ़ीस सभी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए सेम है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से आते हो, चार सौ रुपये का अप्लीकेशन फ़ीस आपको देना होगा। फिजिकल के बारे में जानकारी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिलेगी और डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट यहाँ पे अपलोड कर दी गई है, इसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सीधे आते हैं इंपॉर्टेंट डेट के सेक्शन पे। 28 दिसंबर 2023 को नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है। 7 जनवरी 2024 से आवेदन शुरू होंगे। आने वाली 28 जनवरी 2024 तक आवेदन चलेंगे। अप्लीकेशन फ़ीस की लास्ट डेट है 30 जनवरी 2024 की। इसके बाद आपका एडमिट कार्ड कब आएगा वो बाद में अपडेट किया जाएगा। एग्ज़ाम डेट, आंसर की और मेरिट लिस्ट वगैरह आपको आगे आने वाले समय में देखने को मिलेंगी। इसके बाद हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट लिंक के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको सभी यहाँ पे लिंक्स मिल जाएंगे। अप्लाई लिंक मिलेगा, डाउनलोड नोटिफिकेशन लिंक मिलेगा। आपको एक बार इस पर क्लिक करना होगा, डाउनलोड की बटन पे क्लिक करेंगे और इस नोटिफिकेशन को पीडीएफ रीडर में ओपन कर लेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर करें। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है और यहाँ पे सबसे पहले आपको पोस्ट के बारे में जानकारी दी गई है। 921 यानी कि 921 पदों पे भर्तियाँ हैं, जहाँ पे अलग अलग पोस्टें हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे आपको हिंदी के अंदर बताया गया है, वेतन भी बताया गया 9300 से 34,800 का। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज वैकेंसी देखने के लिए आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इसके अंदर जनरल की, ओबीसी की, एससी की, एसटी की और ईडब्ल्यूएस की सभी की वैकेंसियाँ अवेलेबल हैं। उसके बाद यहाँ से अगर नीचे आते हैं तो आपको डेट्स के बारे में बताया गया है। 7 जनवरी 2024 से आने वाली 28 जनवरी तक आप आवेदन करेंगे। चार सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे आपका लगना है। आवेदन करने के लिए भारत का नागरिक होना कंपलसरी है। इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको बताया गया है कि स्नातक उपाधि यानी ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए, तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। साथ में जैसे यहाँ पे क्लर्क की पोस्ट है उनके लिए टाइपिंग टेस्ट भी आपका कंडक्ट कराया जाएगा। कितना शब्द पर मिनट आपको टाइप करना है, कौन से लैंग्वेज का यानी हिंदी और इंग्लिश, उसकी जानकारी आप देख सकते हैं। कम से कम 21 साल आपकी उम्र और अधिक से अधिक 28 साल की होनी चाहिए, ये भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके अलावा भी कई सारी जानकारी नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएंगी, इसको भी आप डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं किसी अदर वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन-, धन्यवाद।